नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अपने यूटूब चैनल क्रेजी फेंटैसी गुरूजी में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IPL के साथ में मुकाबले के बारे में मुकाबला राजस्थान राइल्स और RCB के बीच में होने वाला है अगर आप भी मेगा ग्रेंड लिग टीम बनाकर अच्छी खासी बिनिंग करना चाहते हो तो वीडियो को शुरूशी लेकर एंड तक जरूर देखना इस वाली वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूँ इन सारे खिराडियो में से अमारे लिए कौन सा खिराडी बैस्ट रहने वाला है और कौन सा खिराडी फ्लोक जाने वाला है अमारी मेगा ग्रेंड लिग टीम के लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन से खिराडी होने वाले है और साथ की साथ पिछ रिपोर्ट की विसे विजान करी एक ही वीडियो के इंदर आपको देखने को मिल जाती है अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें तो आईए करते हैं वीडियो को स्टार्ट सबसे पहले विकेट कीपर वाले सेक्षन की बात की जाए तो विकेट कीपर वाले सेक्षन में आपको उपर उपर आपको जोस बटल देखने को मिल जाएंगे इसके बाद संदू सेमसन देखने को मिल जाएंगे इसके बाद इनेज कार्टिक देखने को मिल जाएंगे इसके बाद एलन देखने को मिल जाएंगे इसके बाद अंजूरावत देखने को मिल जाते हैं इसके बाद नीचे ही नीचे आपको कुनाल सिंग राठोड देखने को मिल जाते हैं यह सारे खिलाडी आपको विकेट कीपर वाले सेक्सिल में देखने को मिल जाते हैं अब इन में से हमारी ग्रेंड लिग टीम के लिए कौन से खिलाडी अच्छा पर्फर्ण करके जाएंगे और कौन से खिलाडी फिलो उप रहने वाले हैं उपर ही उपर आपको जौस पर्टरल की बात की जाए तो जौस पर्टरल पिछले मुकाबले में फना पी गए थे बाके आपको पता ही है प्लेयर काफी जबरदस्त है तो इनको आप अपनी मेका गडेंडिक टीम में जरूर से लेकर चलिएगा इसके बाद संदू सेंचन की बात की जाए तो यह भी काफी जबज़च खिलाडी है बाके आपको पता ही है यहां पर टाप आपडर में जौस पर्टरल आने वाले हैं यदि जौस पर्टरल पचास आठर रन बना कर आउट हो जाते हैं तो सारे जिम्मेवारी संदू सेंचन है तो हैने आप डॉप आउट करके चल सकते हो इसके बाद एलन की बात करें तो इसे अपनी टीम में जुरूर्स लेकर चलना वा कि इसके ख download हो इसके से खिलाड़ी इन पोर्टेट रहने वाले हैं कौन से खिलाड़ी ड्राप आउट करके चलने वाला हूं उपर ही उपर आपको विराट को यह देखने को मिल जाएंगे यह पिछले मैच में जल्दी ही आउट हो गए थे बाकि इस वाले मैच के अंदर इनका पर भी प्रफॉर् प्रफॉर्मेंस का पी अच्छा रहने वाला है तो इनको भी आप अपनी टीम में जरूर से लेकर सकते हैं बाकि नीचे आओगे तो आपको जस्वाल भी देखने को मिल जाते हैं पिछला मुकाबला इनका भी काफी जवद्दस रहा है इस मुकाबले में इनकी प्रफॉर्म प्रफॉर्मेंस के लिए मैं इनको रिक्मेंट ने करूँगा अपके नीचे आओगे तो आपको देखने को मिल जाएंगे इनको आप ड्रोप आउट करके चल सकते हो बाकि इनका प्रफॉर्मेंस इस आई पेर के अंदर कुछ खास नहीं चल रहा है बाकि नीचे या जे रो में जरूर से लेकर चलना इनका भी प्रफॉर्मेंस काफी जबरदर देखने को मिलेगा अच्छा खासा ट्रंग भी मिल सकता है इनसे आपको बाकि यह जो नीचे के खिराडी है ज्यादा कूछ इंपोर्टेट नहीं होगे इस वाली मैच के अंदर तो इन्हें आप ड्रोप इन्पोर्टेट ओने वाले हैं उपर ही उपर आपको मैक्सवल देखने को मिल जाते हैं मैक्सवल की बात की जाए तो इस वाले मैच के अंदर मैक्सवल का प्रफॉर्मेंस काफी अच्छा देखने को मिल सकता है वह क्यों क्योंकि आपको पता ही है इस वाले इस पर सपिनर क को तो अच्छा का सा टरण मिलने ही वाला है तो आप अचरंगा को अपनी Grand League टीम में जुरूर से लेकर चलना बाकि मैं यğां परेया स्वनी को भी अपनी Grand League टीम में लेकर चलने वाला हूँ बाकि मैं यह इन टीनों पिन्रों को लेने वाला हूं बाकि निच्चे के खिलाडी इतने इंपोर्टेट नहीं होने वाले इनको आप सोड भी सकते हो इस वाले मैच में रन भी काफी देखने को मिलेंगे और विकेट भी काफी देखने को मिलेंगे पूरा का पूरा मेच बैलंस तरीके से होने वाला है, इसलिए हम यहाँ पर यह खिलाडी लेने वाले हैं, अब बात करते हैं बाल्लिंग वाले सक्षर्ड की बाल्लिंग वाले सक्षर्ड में अमारी लिए कौन सा terce खिलाडी inipotrate रहने वाला थे उपरे उपरा आपको यूजी चेल देखने को मिल जाते हैं कांफी बेस्ट है सपेंकर को इसस पपर काफ करlaw मिलती है बाके हम यहां पर वो में के यहां अपने मुहमद सिराष का भी आपशन काफी बेस्ट होने वाला है और सिबी की तरप से बेस्ट बॉलर है यहां पर मुहमद सिराज तो यहां पर हम मुहमद सिराज को भी अपनी ग्रेंड लिग टीम में लेकर चल सकते हैं यहां मैं बॉलिंग वाले सेक्शन से ज़्यादा नहीं लेने वाला हूँ यहां जो ज़्यादा प्रफॉर्म के खिराड़ी लिए हैं इसी तरह आप भी अपनी मेगा ग्रेंड टीम बना सकते हैं और यहां पर आपको बदा देता हूँ सी बीसी का अप्शन हमारे लिए कौन सा खिराड़ी होने वाला है विकेट कीपर से आपने विकेट कीपर से जोस बटल को केप्टन रख सकते हो और बेटिंग सेक्षन से विराट कोली को सी बीसी में रख सकते हो अगर आप दो चार टीम बना रहे हो तो इस तरह से केप्टन वाइस केप्टन रख सकते हो नमस्कार दोस्तों दिन्यवाद जाही